नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में काफ़ी कुछ हमने पहले भी पढ़ लिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और गुप्त काल में चंद्रगुप्त सेकंड के बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में और आपका गुप्त काल है इसके बारे में इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिएगा, यदि आपने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर पाएँ। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय कौन था एवं उसकी विजय। चंद्रगुप्त द्वितीय है, इसको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहा जाता है। ठीक है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय कौन था? समुद्रगुप्त के बाद उसके प्रधान महिषी दत्तदेवी से उत्पन्न पुत्र चंद्रगुप्त द्वितीय गुप्त राजवंश का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं शक्तिशाली शासक बना। गुप्तवंशीय लेखों में उसे तत्परिगृहीत अर्थात उसके, अर्थात किसके, समुद्रगुप्त द्वारा चुना गया कहा गया है। चंद्रगुप्त के बारे में जानकारी प्रदान करने वाले साधन निम्नलिखित हैं। साहित्य, कालिदास के ग्रंथ, तो कालिदास के बारे में भी हमने पहले वीडियो बनाया था। विदेशी विवरण, चीनी यात्री फाहियान का यात्रा वृत्तांत, सिक्के, स्वर्ण, रजत एवं ताम्र के विविध प्रकार के सिक्के हैं, उनसे चंद्रगुप्त सेकंड के बारे में हम पता लगा सकते हैं। अब देखिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल क्या था। चंद्रगुप्त की प्रथम ज्ञात तिथि गुप्त संवत इकसठ अर्थात 380 ईस्वी है, जो उसके मथुरा स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। यह लेख उसके शासनकाल के पांचवें वर्ष का है। इससे ऐसा ज्ञात होता है कि चंद्रगुप्त ने 375 ईस्वी में अपना शासन प्रारंभ किया था। उसकी अंतिम तिथि गुप्त संवत तिरानवे अर्थात 412 ईस्वी लेख में उत्कीर्ण मिलती है, जिससे स्पष्ट है कि वह इस समय शासन कर रहा था। चंद्रगुप्त के पुत्र कुमारगुप्त प्रथम के राज्यकाल की पहली तिथि गुप्त संवत छियानवे अर्थात 415 ईस्वी उसके बिलसद लेख में अंकित है, जो इस बात की सूचक है कि इस तिथि तक चंद्रगुप्त का शासन समाप्त हो चुका था। अतः हम इन साक्ष्यों के आधार पर इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि चंद्रगुप्त ने 375 ईस्वी से 415 ईस्वी के लगभग अर्थात कुल 40 वर्षों तक शासन किया था। चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल अभूतपूर्व उन्नति का काल था। कैसे था देखिएगा। इस दीर्घकालीन शासन में गुप्त वंश ने राजनीतिक एवं सांस्कृतिक दोनों ही दृष्टियों से अभूतपूर्व प्रगति की तथा उन्नति की चोटी पर जा पहुंचा। वस्तुतः उसका शासनकाल गुप्त इतिहास के सर्वाधिक गौरवशाली युग का प्रतिनिधित्व करता है। चंद्रगुप्त सेकंड का एक अन्य नाम देव भी था और उसे देवगुप्त, देवराज, देवश्री आदि कहा गया है। विक्रमांक, विक्रमादित्य, परमभागवत आदि उसकी सुप्रसिद्ध उपाधियाँ थी। इन उपाधियों से जहाँ एक और उसका अतुल पराक्रम सूचित होता है, वहीं दूसरी ओर धर्मनिष्ठ वैष्णव होना भी सिद्ध होता है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की विजय। वैवाहिक संबंधों द्वारा अपनी स्थिति को सुदृढ़ कर लेने के बाद चंद्रगुप्त ने अपना विजय अभियान प्रारंभ किया, जिसका उद्देश्य उदयगिरि गुहाभिलेख के शब्दों में संपूर्ण पृथ्वी को जीतना था। वह अपने पिता समुद्रगुप्त की तरह एक कुशल योद्धा था। अपनी विजय की प्रक्रिया में उसने पश्चिमी भारत के शकों की शक्ति का उन्मूलन किया था। शक उन दिनों का गुजरात काठियावाड़ में शासन करते थे। यद्यपि उन्होंने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार कर ली थी, तथापि उनका उन्मूलन नहीं किया जा सका था और वे अब भी काफी शक्तिशाली थे। पूर्वी मालवा से चंद्रगुप्त द्वितीय ने तीन अभिलेख पूर्वी मालवा से चंद्रगुप्त सेकंड के तीन अभिलेख मिलते हैं, जिनसे शक विजय की सूचना प्राप्त होती है। प्रथम अभिलेख भिलसा के समीप उदयगिरी पहाड़ी से मिला है और यह उसके शांति विग्रही सचिव वीरसेन का है। दूसरा अभिलेख भी उदयगिरी से ही मिलता है और यह अभिलेख चंद्रगुप्त द्वितीय के सामंत सनकानीन महाराज का है। तीसरा सांची का लेख है, जिसमें उसके आम्रकार्द्दव नामक सैनिक पदाधिकारी का उल्लेख हुआ है, जो सैकड़ों युद्धों का विजेता था। इन तीनों अभिलेखों से ये बात स्पष्ट हो जाती है कि चंद्रगुप्त पूर्वी मालवा में अपने सामंतों एवं उच्च सैनिक अधिकारियों के साथ अभियान पर गया था। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य पूर्वी मालवा के पश्चिम में स्थित शक राज्य को जीतना था। चंद्रगुप्त सेकंड का शक प्रतिद्वंदी रुद्र सिंह तृतीय था। वह मार डाला गया तथा उसका गुजरात और काठिया, काठियावाड़ का क्षेत्र गुप्त साम्राज्य में मिला लिया गया था। चंद्रगुप्त सेकंड ने शक मुद्राओं के ही अनुकरण पर चांदी के सिक्के उत्कीर्ण करवाए, जिन्हें शक राज्य में प्रचलित करवाया गया। यहाँ से रुद्र सिंह तृतीय के कुछ चांदी के सिक्के मिलते हैं, जो चंद्रगुप्त द्वारा पुनरांकित कराए गए हैं। शकों को पराजित करने के बाद चंद्रगुप्त सेकंड ने पश्चिमी क्षत्रपों के वंश का अंत कर दिया तथा इसके साथ ही पश्चिमी भारत से विदेशी आधिपत्य की समाप्ति हुई। इस विजय ने चंद्रगुप्त की ख्याति को और अधिक चारों दिशाओं में फैला दिया। शकों को पराजित करने के कारण चंद्रगुप्त सेकंड को शकारि के रूप में जाना जाता है। इस उपाधि के बाद चंद्रगुप्त सेकंड ने विक्रमादित्य की उपाधि ग्रहण की थी। शक राज्य के गुप्त राज्य में मिल जाने के कारण गुप्तों का साम्राज्य विस्तार तथा गुप्तों का वाणिज्य विस्तार बढ़ गया। पश्चिमी समुद्र तट के प्रसिद्ध बंदरगाह भृगुकच्छ, जो भड़ौच भी कहलाता था, के ऊपर उसका नियंत्रण हो गया था। इसके माध्यम से पाश्चात्य विश्व के साथ साम्राज्य का व्यापार वाणिज्य घनिष्ठ रूप से होने लगा, जो देश की आर्थिक प्रगति में सहायक बना।
ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने चंद्रगुप्त सेकंड के बारे में जानकारी प्राप्त की, उसके द्वारा की गई विजयों के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से हम आगे भी आपको और वीडियो दिखाते रहेंगे। तो आप बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।